हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर Anand Seriya और मेरे इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे जो महिलाओं के वेजाइना में जो इचिंग की समस्या होती है, योनि में खुजली की जो समस्या होती है, उसके बारे में बात करेंगे। वह क्यों होती है और क्या उसका होम्योपैथिक इलाज है। होम्योपैथिक इलाज में दोस्तों कुछ डाइल्यूशंस के बारे में बात करेंगे, कुछ मदर टिंचर्स के बारे में बात करेंगे और दोस्तों एक मदर टिंचर का लोशन बताऊंगा, उसको आप घर पर ही प्रिपेयर कर सकते हैं। कैसे प्रिपेयर करना है, कैसे इसको यूज करना है, उसके बारे में बताऊंगा। इन दवाइयों को, इन मदर टिंचर को कैसे इस्तेमाल करना है, किस पोटेंसी में इस्तेमाल करना है, उसके बारे में आज मैं बताऊंगा। तो दोस्तों प्लीज वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। मैं यहाँ पर ऐसे ही knowledgeable health related video, homeopathic medicine, treatment related videos लेकर आता रहता हूँ। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा ताकि जो नेक्स्ट वीडियो मैं लेके आऊँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं महिलाओं की योनि में जो खुजली होती है, वेजाइना में जो ईचिंग होती है, उसके बारे में, जो कि बहुत सारी महिलाओं में देखने को मिलती है। और दोस्तों यह समस्या ऐसी है कि महिलाएं इसके इलाज से और इस समस्या को शेयर करने में भी शर्माती है। तो दोस्तों यह समस्या क्यों होती है, तो इसके पीछे कुछ इन्फेक्शंस हो सकते हैं, जैसे कि सफ़ेद पानी होना, कोई सर्वाइकल डिसीज होना, कोई यूटेराइन डिसीज होना, पी I D होना, या फिर अगर महिलाएं हाइजीन मेंटेन करके भी नहीं रखती है, साफ सफाई भी नहीं रखती है, तो भी दोस्तों वेजाइना में इचिंग की समस्याएं हो सकती है। वेजाइना में ज़्यादातर दोस्तों इचिंग की समस्या व्हाइट डिस्चार्ज के कारण होती है, क्योंकि दोस्तों बहुत सारी महिलाओं में व्हाइट डिस्चार्ज की समस्या आज के टाइम में देखने को मिलती है। बहुत सारी महिलाएं व्हाइट डिस्चार्ज की समस्या से परेशान रहती है। अब व्हाइट डिस्चार्ज भी दोस्तों कई तरह के होते हैं, इसके लिए वीडियो बनी हुई है, मैं चैनल में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा वीडियो की, आप देख सकते हैं। और उसकी मेडिसिन्स भी उस वीडियो में बताई है कि व्हाइट डिस्चार्ज की मेडिसिन्स कौन कौन सी है। आज की वीडियो में हम वेजाइना में ईचिंग की होम्योपैथिक मेडिसिन्स के बारे में बात करेंगे। होम्योपैथी में लक्षणों के आधार पर मेडिसिन्स दी जाती है। तो दोस्तों आज हम ईचिंग की समस्या, जो वेजाइना में ईचिंग होती है, उसके लिए कौन कौन सी होम्योपैथिक दवाइयां हैं, तो उसके बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहली दवाई आती है दोस्तों सल्फर। अब दोस्तों बॉडी में कहीं भी ईचिंग होती है, चाहे वह वेजाइना में भी क्यों ना हो, तो दोस्तों वहां पर सल्फर मेडिसिन बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, बहुत अच्छा इसका रिजल्ट है। इसमें दोस्तों ऐसी खुजली होती है कि महिला जो होती है खुजाते खुजाते उस जगह को छील लेती है और वहां से ब्लीडिंग होने लग जाती है। तो दोस्तों इतनी भयंकर ईचिंग होती है, तो इस कंडीशन में दोस्तों सल्फर मेडिसिन को थर्टी पोटेंसी में सुबह दोपहर शाम लेना है, या फिर इसको सुबह शाम भी ले सकते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन आती है दोस्तों सीपिया।
अगर सफेद पानी की समस्या है और सफेद पानी के साथ में अगर आपको वेजाइना में इचिंग की समस्या भी रहती है, महिलाओं को वेजाइना में सफेद पानी की वजह से अगर इचिंग की समस्या रहती है तो दोस्तों वहां पर सीपिया मेडिसिन बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। इसका इस्तेमाल थर्टी पोटेंसी में दिन में तीन बार सुबह दोपहर शाम करना है। दोस्तों सीपिया बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। अगर साथ में अगर आपको मेंसेस इरेगुलर रहते हैं या फिर मेंसेस की किसी भी प्रकार की समस्या रहती है, बहुत ज़्यादा आता है या बहुत कम आता है, मेंसेस इरेगुलर या मेंसेस की कोई भी प्रकार की समस्या रहती है तो सीपिया मेडिसिन बहुत अच्छा काम करती है, बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। नेक्स्ट मेडिसिन आती है दोस्तों बोरेक्स। दोस्तों जो सफेद पानी की समस्या होती है वह गर्भावस्था में भी होती है, गर्भावस्था में भी सफेद पानी की समस्या होती है और वेजाइना में इचिंग की समस्या भी गर्भावस्था में देखने को मिलती है। तो वहां पर दोस्तों बोरेक्स मेडिसिन बहुत अच्छा काम करती है। अगर प्रेगनेंसी के दौरान वेजाइना में इचिंग होती है, बहुत सारी पेशेंट ऐसी होती हैं जिनमें कि वेजाइना में इचिंग होती है प्रेगनेंसी के दौरान और उसमें इतनी खुजली होती है, साथ में इतनी जलन होती है कि दोस्तों वहां पर खुजाते खुजाते ब्लीडिंग होने लग जाती है, छाले से पड़ जाते हैं, सफेद कलर के घाव बन, बन जाते हैं। तो दोस्तों उसमें बोरेक्स बहुत अच्छा काम करती है। सफेद पानी के साथ साथ दोस्तों वेजाइना में छाले भी बन जाते हैं, घाव भी बन जाते हैं, खुजली भी होती है और जलन भी होती है। तो ऐसी कंडीशन में दोस्तों बोरेक्स बहुत अच्छा काम करती है। इसका इस्तेमाल अगर थ्री एक्स पोटेंसी में मिल जाती है तो दो दो गोली दिन में तीन बार या फिर थर्टी पोटेंसी में दो दो बूंद डायरेक्टली टंग पर दिन में तीन बार लेना है। इसका पाउडर जो बोरेक्स का पाउडर है वह एक्सटर्नली भी अगर ईचिंग होती है बाहर की ओर एक्सटर्नल जेनाइटल में तो भी दोस्तों बोरेक्स का पाउडर छिड़क सकते हैं, जिससे कि ईचिंग की समस्या ठीक हो जाती है। नेक्स्ट मेडिसिन आती है दोस्तों कोलिनसोनिया। अगर एक्सटर्नल जेनाइटल्स में जैसे कि लेबिया में अगर खुजली होती है, योनि की एक्सटर्नल दीवारों में अगर खुजली होती है, बाहर के साइड अगर बहुत तेज खुजली होती है तो दोस्तों कोलिनसोनिया मदर टिंचर का इस्तेमाल करना है। बीस बीस बूंद आधे कप पानी में दिन में तीन बार लेना है। नेक्स्ट मेडिसिन आती है दोस्तों हेलोनियास। यह भी एक्सटर्नल जेनाइटल्स के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है। अगर एक्सटर्नल जेनाइटल में अगर ईचिंग होती है, साथ में दोस्तों अगर माहवारी की समस्या होती है, बहुत ज्यादा ब्लीडिंग होती है या फिर बहुत ही कम ब्लीडिंग होती है तो दोस्तों माहवारी की समस्या को भी यह ठीक करती है। साथ में वेजाइना में अगर ईचिंग की समस्या रहती है तो दोस्तों हेलोनियास का मदर टिंचर लेना है, बीस बूंद आधे कप पानी में डालकर सुबह दोपहर शाम लेना है। इसी प्रकार दोस्तों कोलिनसोनिया के भी मदर टिंचर को बीस बीस बूंद आधे कप पानी में डालकर सुबह दोपहर शाम लेना है। नेक्स्ट मेडिसिन आती है दोस्तों अर्टिका यूरेंस। यह भी एक्सटर्नल जेनाइटल्स में जो लेबियाज होती है उनमें अगर खुजली होती है, साथ में जलन होती है तो दोस्तों उसके लिए यह बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। इसका इस्तेमाल हमें मदर टिंचर फॉर्म में करना है, बीस बीस बूंद आधे कप पानी में डालकर सुबह दोपहर शाम लेना है।
दोस्तों आइए बात करते हैं एक लोशन के बारे में जो कि वेजाइना को वॉश करने के लिए है। अगर एक्सटर्नल जेनाइटल में आपको इचिंग हो रही है तो उस लोशन से आप वेजाइना को वॉश करेंगे तो दोस्तों इचिंग आपकी तुरंत आराम हो जाएगी। दोस्तों कौन सी मेडिसिन है तो उसका नाम है दोस्तों मेंथा पेपरेटा। मेंथा पेपरेटा का आपको मदर टिंचर लेना है। इसके मदर टिंचर को आपको दस M L ninety M L water में मिला लेना है। दस एम एल मदर टिंचर लेना है और नब्बे एम एल पानी लेना है और इन दोनों को मिला लेना है। और इस पानी से दोस्तों आपको वेजाइना को वॉश करना है। जहां पर भी खुजली हो रही है वहां पर वॉश करना है, धोना है, तो दोस्तों खुजली में तुरंत आराम मिल जाता है। दोस्तों यह लोशन बहुत ही इफेक्टिव है, बहुत अच्छे इसके रिजल्ट्स है। बाकी मेडिसिन के भी दोस्तों बहुत अच्छे रिजल्ट्स है और बहुत अच्छी मेडिसिन है, बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। तो दोस्तों यह थी वेजाइना में इचिंग के लिए कुछ मेडिसिन। इन मेडिसिन का आप कॉम्बिनेशन भी बना सकते हैं, जैसे कि जो मदर टिंचर है हेलोनियास अर्टिगा यूरेंस और दोस्तों जो कोलिनसोनिया का मदर टिंचर है, तीनों को बराबर मात्रा में मिलाकर एक खाली शीशी में मिला ले, साफ खाली शीशी होनी चाहिए, और उसको बीस बीस बूंद आधे कप पानी में डालकर ले सकते हैं। इसके साथ में आप सल्फर, सीपिया और बोरेक्स जिस भी मेडिसिन के लक्षण मिलते हैं उनको आप दिन में तीन बार खाली पेट ले सकते हैं। बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है, बहुत अच्छे इनके रिजल्ट्स हैं। चैनल पर अगर आप नए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।